हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे पॉपुलर Turkish dessert baklava. इसको मैंने होममेड शीट्स के साथ बनाया है। इसमें कुछ भी बाहर का इस्तेमाल मैंने नहीं किया था, बिल्कुल सिंपल ड्राई फ्रूट से लोडेड और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो इस diwali पर या इस फेस्टिव सीज़न में अगर आप कुछ अलग ट्राई करना चाहते हैं तो इस तरह से कितने सारे लेयर्स पड़ गए आप देख सकते हैं। ये रेसिपी परफेक्ट है, ज़रूर ट्राई करिए। चलिए बनाते हैं baklava. तो यहाँ पर मैंने लिया है दो cup maida, इसमें ऐड करेंगे डेढ़ चम्मच baking powder और एक चुटकी ऐड किया है नमक। चार टेबलस्पून यानी कि पाव कप लिया था ऑयल, नॉर्मल ऑयल लेना है। एक टीस्पून ऐड किया है vinegar और अच्छी तरह से इसको हमने मिक्स कर लेना है। तकरीबन एक से डेढ़ मिनट मैंने मिक्स कर लिया और ये देखिए इस तरह से मुठ पड़ गई है इसमें, तो इसमें मोयन बराबर है। अब आधा कप मैंने यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके नॉर्मल टेम्परेचर का दूध ऐड कर लिया है। बस अब लास्ट में थोड़ा सा मैंने पानी भी ऐड कर लिया था इसमें। और ये देखिए मिक्स करके इसका मैंने मीडियम आटा लगाया, बहुत ज़्यादा सख्त नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा नरम ही आटा लगाना है। इसको दस से पंद्रह मिनट रेस्ट कर लें। यहाँ पे दूसरी तरफ मैंने एक बोल लिया है, इसमें आधा कप लेंगे हम कॉर्नफ्लावर। जो कॉर्नफ्लावर हम सूप में इस्तेमाल करते हैं वही कॉर्नफ्लावर है ये। और आधा कप लिया था maida. इसको अच्छी तरह से आपने मिक्स कर लेना है। इसको हमने लेयर्स के बीच में यूज़ करना है ताकि लेयर्स चिपके नहीं। दूसरी तरफ मैंने आधा कप लिया है यहाँ पे बादाम, आधा कप से थोड़ा सा कम लिया था मैंने काजू और दो से तीन टेबलस्पून लिया है पिस्ता। आप चाहें तो सिर्फ पिस्ता से भी बना सकते हैं। जो dry fruits आपके मनपसंद के वो आपने ऐड करके इस तरह से दरदरा ग्राइंड या फिर चॉप कर लेना है। यहाँ पर दूसरी तरफ आधा कप लिया है मेल्टेड बटर और आधा कप ghee और इसको अच्छी तरह से मैंने माइक्रोवेव कर लिया है। आप चाहे तो पैन में थोड़ा सा गर्म करके मेल्ट कर ले। इसको लेयर्स के बीच में हमने लगाना है, इसलिए मैंने रेडी करके रख दिया है। आटा यहाँ पे दस से पंद्रह मिनट में अच्छी तरह से लगकर सेट हो गया है। उतनी देर में मैंने बाकी की जो तैयारी कर ली वो मैंने अभी आपको दिखाया। इसको अच्छी तरह से मसल कर चिकना कर लें। इसके दो पेड़े हम काट लेंगे ऐसे, और हर एक पेड़े को ना अब हम इस तरह से मसल कर पहले चिकना कर लेंगे और फिर इसके हम ग्यारह पेड़े तोड़ लेंगे। तो टोटल मैंने बाईस पेड़े तोड़े थे, बीस से बाईस पेड़े आप इसमें तोड़ सकते हैं टोटल। और फिर हर एक पेड़े को इस तरह से आपने शेप दे देना है। ये देखिए अच्छे से उसको मसल के चिकना कर ले, स्मूथ सा पेड़ा बना ले उसका। जो दूसरा पेड़ा था उसका भी मैंने फिर से दस से ग्यारह पेड़ा इस तरह से तोड़ लिया है और टोटल यहाँ पे बाईस पेड़े बन के तैयार है। अब हम इसको बेल लेंगे। तो हमने इसको दो अलग सेट में बेलना है। पहले हम ग्यारह पेड़े बेलेंगे। तो पहले इस पर वही सूखा आटा और कॉर्नफ्लावर मैदे का मिक्सचर जो था ना वही लगाया है।
बस इसको थोड़ा सा मीडियम बेल लें, इतना तीन से चार इंच के डायमीटर में। दूसरा भी वही सूखा मैदा और कॉर्नफ्लावर का मिक्सचर लगा के उसको भी बेल लें। इसमें आटा आपने ज़्यादा ही लगाना है, कम बिल्कुल नहीं लगाना, ताकि लेयर्स चिपके नहीं। हर लेयर के बीच में आप देख सकते हैं कम से कम एक एक चम्मच आटा मैंने लगा के अच्छे से स्प्रेड किया है और उसके ऊपर मैं ये रखती जा रही हूँ। ऐसे अपने ग्यारह लेयर्स एक के ऊपर एक स्टैक करना है और हर लेयर के बीच में इस तरह से आपने आटा लगाना नहीं भूलना है। तो ग्यारहवां लेयर मैंने यहाँ पे रख दिया है। इसी तरह से मैंने ग्यारह लेयर्स के दो यहाँ पर बेल कर तैयार कर लिए। तो अभी हम इसको बेल लेंगे एक एक करके। तो सबसे पहले मैंने एक उठा के यहाँ पे इस तरह से जो ग्यारह लेयर्स थे उसको मैं एक साथ बेल रही हूँ। इसको पलट के दूसरी तरफ से भी बेल ले, कभी कभी पीछे से ना बिलता नहीं है वो, ये देखिए छोटा सा रह जाता है। तो इसको हम थोड़ा सा पतला बेल लेंगे आराम से, बहुत ज़्यादा दबाते हुए नहीं बेला था मैंने। और मैंने यहाँ पे केक का मोल्ड लिया है, आप चाहे तो स्क्वायर मोल्ड भी ले सकते हैं। तो उसी के साइज़ का मैं यहाँ पे इसको बेल रही थी। अगर थोड़ा लंबा हो जाता तो आप थोड़ा कट कर सकते हैं। ये आराम से लेयर्स इसके अलग हो रहे हैं क्योंकि बीच में इतना ज़्यादा मैदा और कॉर्नफ्लावर का हमने सूखा आटा लगाया था, इसलिए इसको अलग करना बिल्कुल मुश्किल ही। इतना पतला आपके हाथ भी इसमें से दिखाई दे रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो आपने इसको ऐसे बेल लेना है। अब मोल्ड के अंदर जो हमने घी और बटर मेल्ट कर लिया था वो हम पहले नीचे लगा लेंगे। उसके ऊपर मैंने ये एक लेयर रख दी है। लेयर को आराम से रख ले कि फटे नहीं। उसके ऊपर फिर घी का लेयर बीच में दे दें, फिर दूसरा लेयर रख लें, फिर इसके ऊपर घी और बटर लगा लेंगे। अगर साइज़ से छोटा है तो आप थोड़ा सा हल्का सा उसको धीरे धीरे इस तरह से स्प्रेड कर लें ताकि किनारों तक फैल जाए शीट। फिर बीच में घी और बटर की लेयर लगा रहे। ऐसे ग्यारह लेयर मैंने लगा ली है। ग्यारह लेयर के बाद ये जो काजू बादाम पिस्ता क्रश किया था वो अच्छी तरह से लेयर पूरा भर भर के लगा देना है उसके अंदर। उसके बाद मैंने फिर से ये ग्यारह लेयर की जो शीट है वो अलग कर ली है बेल कर, और इसके ऊपर एक एक लेयर मैं लगा रही हूँ और हर लेयर के बीच में घी और बटर का मिक्सचर लगा ले। अच्छे से लगाना है आपने। तकरीबन आधा पौना कप के ऊपर ही मैंने यहाँ पे घी और बटर का मिक्सचर लगाया था। अगर आप बीच में अच्छी तरह से नहीं लगाएंगे ना तो लेयर्स सेपरेट ठीक से नहीं होंगे, इसलिए बस लगा लें ऐसे। और ये ग्यारहवां लेयर भी मैंने ऊपर रख लिया है। इसको इस तरह से प्रेस करके अच्छी तरह से सेट कर लें, ये देखिए, ताकि वो सेट हो जाए। ऊपर से फिर से घी का लेयर दे दें ताकि हम जब इसको बेक करें तो कलर अच्छा आए। अब बहुत आराम से आपने इसको कट कर लेना है। मैंने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है, आप चाहें तो स्क्वायर में भी कट कर सकते हैं। इसको जब मैं कट कर रही थी, कट करने के पहले ही मैंने ओवन को प्री हीट करने के लिए रख दिया था दो सौ डिग्री पर दस मिनट के लिए। बस दस मिनट के बाद ही हम इसको अंदर रखेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको कट लगा लिया है। इसको कट आपने पहले ही लगा लेना है। ओवन बहुत अच्छे से गर्म हो गया था तो इसको अभी हम ओवन में रख देते हैं एक सौ अस्सी डिग्री या दो सौ डिग्री पर। तकरीबन मैंने इसको पचास मिनट बेक कर लिया था।
जब तक वो बेक हो रहा है हम चाशनी बना के तैयार कर लेते हैं। एक कप ली है चीनी, पौना कप लिया था पानी, दो बूंद केवरा एसेंस या फिर आप रोज़ एसेंस भी ऐड कर सकते हैं, और कुछ कतरा नींबू का रस ऐड कर लें ताकि चीनी क्रिस्टलाइज नहीं हो और इसका एक अलग सा इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बस इसको चला लें मीडियम आंच पे। एक बार चीनी अच्छे से खुल जाती है, उबाला आ जाता है तो तीन से चार मिनट पका लें। ये देखिए चाशनी गाढ़ी हो गई है, बूंद धीरे धीरे गिर रहा है और जब आप उंगलियों के बीच में चेक करेंगे तो इस तरह से तार निकल रही है। स्टिकी चाशनी होनी चाहिए, बहुत पतली नहीं, जैसे कि हनी होती है बस वैसे ही। अब यहाँ पे देखिए मैंने इसको ओवन में से बाहर निकाल लिया, ऊपर से सरफेस अच्छे से ब्राउन हो गया है। तो मैंने इसके ऊपर ये चाशनी पोर कर ली। चाशनी लूक वार्म है, इसको मैंने पहले बना के रखा था, लेकिन baklava बहुत गर्म है। पूरी चाशनी पोर कर ले। पोर करके पंद्रह से बीस मिनट, ये देखिए मैंने आपको इसको टिल्ट करके बताया, चाशनी अभी आप देख सकते हैं चाशनी इसमें भरी हुई है, तो ये सूख जानी चाहिए, अंदर एब्जॉर्ब हो जाना चाहिए। इसका असल टेस्ट कुछ देर रखने के बाद ही आता है, जब ये पूरी तरह से एब्जॉर्ब कर लेना, अंदर चाशनी मूर जाए, उसके बाद एक दो घंटे के बाद अगर आप सर्व करेंगे तो आपको इसको परफेक्टली आपको इसका टेस्ट पता चलेगा। आप चाहे तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं। तो पिस्ता की कतरन से मैंने गार्निश कर लिया है इसको, और जहाँ से मैंने कट लगाया था वहाँ से एक बार फिर से मैंने कट किया है ताकि निकालते वक्त टूटे या फटे नहीं है। ये देखिए बहुत ही परफेक्ट ये बन के तैयार हुआ है। इसके लेयर्स इतने क्लियरली दिखाई दे रहे थे, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने इसको यहाँ पे सर्व कर लिया है। चाशनी पूरी तरह से एब्जॉर्ब हो गई, अब नीचे कोई चाशनी वहाँ पे बची हुई नहीं थी। और ये देखिए इसके लेयर्स क्लियरली, इसके लेयर्स अच्छी तरह से ब्राउन हो गए, एक एक लेयर अलग से दिखाई दे रहा है। ड्राई फ्रूट की जो लेयर है आप नीचे देख सकते हैं, ड्राई फ्रूट भी अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो गया है, क्रिस्पी है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। इसका टेस्ट बहुत अमेजिंग था। homemade sweets के साथ ये बहुत ज़्यादा आसान है। तो ये देखिए मैं आपको नीचे से भी दिखा देती हूँ, बहुत परफेक्टली ये ब्राउन हो गया है। एक baklava हम इस तरह से कट करके इसको टेस्ट भी कर लेते हैं। बहुत अमेजिंग बना था, ड्राई फ्रूट से भरपूर है ये, चाशनी के साथ परफेक्ट मिठास इसकी थी और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो आप भी इस फेस्टिव सीज़न पर कुछ अलग ज़रूर ट्राई करिए। हमेशा की तरह रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप किस मुल्क से मेरा वीडियो देखते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए तो बगैर सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलती हूँ एक और नई और ताज़ा रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त। Thank you so much, bye bye.